सर्यू नदी का जलस्तर बढ़ता जा रहा है पहाडों पर हो रही भारी बारिश और मानसून के आगमन ने सर्यू को धीरे धीरे खत्रे के निशान के पास पहुचा दिया है फिलहाल सर्यू का जलस्तर 92 cm है जो खत्रे के निशान से 73 cm नीचे है लेकिन तेजी से बढ़ता पानी चिंता का विशय बना हुआ है केंद्रिय जल आयोग के अनुसार सर्यू का जलस्तर हर घंटे 1-2 cm बढ़ रहा है निचले इलाकों में बाड की संभावना को देखते हुए अलट जारी कर दिया गया है और गहरे पानी में जाने से श्रधालूओं को रोक दिया गया है जिलाधिकारी अयोध्या, नीटीश कुमार ने बताया कि वर्तमान में बाड जैसी स्थिती नहीं है लेकिन प्रशासन ने बाड से निपटने की सभी तयारिया पूरी कर ली है बाड चौकियों का निर्मान हो चुका है और चौकियों पर 24 घंटे की ड्यूटी लगाई गई है सदर तहसील में छे, रुदौली में तीन और सुहावल तहसील में एक फुल मिलाकर दस बाड चौकियों का निर्मान किया गया है इसमें हम लोगों ने बाड के पूर की तयारी हम लोगों कर लिया है और बाड के पूर की तयारी है उसमें बाड चौकियों का निर्मान है तो हमारे हाँ सदर तस्दिल में 6 और रुदावली में 3 और सुहावल तस्दिल में 10-12 चौकियों का निर्मान हो चुका है और जो हमारे हाँ पिछले साल लगों 12 गाम प्रभावित हुए थे सदर और रुदावली और सुहावल मिलाकर तो उसको द्रिष्टिकत रखते हुए हम लोग ने चौकियां स्थापित किये और अगर यदि बाढ़ अधिक आती है तो जिन गाउं में चौकियां है तो उसको अस्थाई चौकियां हम लोग बनाएंगे जो हमारे पंचायद भवन है जो हमारे वेलनेस सेंटर है वहां पर हम में लगे हुए बाढ़ चौकियां स्थापित कर दी गई है उसमें 247 की ड्यूटी लगा दी गई है और वहां पर हमारे करमचारी रहेंगे और बाढ़ किस्तिती के दौरान अगर बाढ़ किस्तिती उत्पन होती है तो उसको ततकाल रुप से उसको अर्ली वार्डिंग सिस टिकत एलाट जारी क्या हुआ है और हम लोग लगातार रखे हुए नजर उस पे और सबसे महत्पूर्ण जो आपदा के दौरान जो राहत समागरी दी जाती है और राहत समागरी के संदर में इतने भी टेंडर्स प्रक्रिया है वह कंप्लीट कर दी गई है और किसी भी स्ति प्रशासन ने नावों और गोता खोरों की व्यापक व्यवस्था की है जनपद अयोध्या में परियात वोट उपलब्ध है और आवश्शक्ता पढ़ने पर अन्य जिलों को भी सप्लाई की जाएगी समय की मांग है कि सभी लोग सतर्क रहें और प्रशासन द्वारा दिये गए निर्देशों का पालन करें बाड की संभावनाओं के बीच सुरक्षा और सतर्क ताही सबसे बड़ा बचाव है लोकल 18 के लिए अयोध्या से सर्वेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट